दोस्तों, बिना डीलर के पास गए हुए ration Card me Aadhar Card और Mobile Number अगर आप ऑनलाइन लिंक करना चाहते हैं तो इस वीडियो को एंड तक देखना। इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको पूरा प्रोसेस बताने वाला हूं कैसे आप बिना डीलर के पास गए हुए आप अपने स्मार्टफोन या फिर लैपटॉप से ऑनलाइन ही अपने ration Card me Aadhar Card और Mobile Number को लिंक करेंगे। इसका पूरा प्रोसेस इस वीडियो में लाइव दिखाऊंगा, तो उसके लिए बस आप क्या करो, इस वीडियो को लाइक कर दो एंड कंटिन्यू गाइस इस वीडियो को देखते रहो। दोस्तों, बिना डीलर के पास गए हुए ration Card me Aadhar Card और Mobile Number को लिंक करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फोन लैपटॉप में गूगल को ओपन करना है और यहाँ पर टाइप करना है नेशनल पोर्टल ऑफ इंडिया। पहला जो लिंक आएगा नेशनल पोर्टल ऑफ इंडिया, इसे आपको ओपन कर लेना है। इसे ओपन करेंगे तो इस प्रकार से दोस्तों आपके सामने यह पोर्टल खुलकर आ जाएगा। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, सर्च के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर दोस्तों आपको टाइप करना है ration Card, जैसे कि आप देख लीजिए ration card aadhar link, इस प्रकार से आपको यहाँ पर लिख लेना है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। लिखने के बाद दोस्तों आपको सर्च के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप सर्च करेंगे, जिस जिस स्टेट में दोस्तों ऑनलाइन ration Card me Aadhar card mobile number link हो रहा होगा उस स्टेट का नाम आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं वेस्ट बंगाल का नाम दिया हुआ है, गुजरात का दिया हुआ है, हिमाचल प्रदेश का दिया हुआ है, साथ ही साथ यहाँ पर दोस्तों राजस्थान भी दिया है, झारखंड का भी दिया हुआ है, आप देख सकते हैं। ठीक है, अगर आपके स्टेट का यहाँ पर नाम शो नहीं हो रहा है, यहाँ पर आपने देख लिया तो आप नेक्स्ट पेज पर भी चेक कर सकते हैं। यहाँ पर भी दोस्तों आपको देखने को मिल सकता है, जैसे कि यहाँ पर दिल्ली का दिया हुआ है। ठीक है, ऐसे यहाँ पर आपको चेक कर लेना है कि आपके स्टेट का नाम कहाँ पर है। नेक्स्ट पेज कर करके आपको पहले चेक कर लेना है। ठीक है, अब जिस जिस स्टेट का दोस्तों यहाँ पर नाम दिया रहेगा तो समझ जाइए उस स्टेट में आप आसानी से ऑनलाइन ration Card me Aadhar Card को लिंक कर सकते हैं, Mobile Number को लिंक कर सकते हैं। जिस स्टेट का यहाँ पर नाम नहीं है तो उसका कैसे लिंक करना है वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो आज यहाँ पर दोस्तों हम एक स्टेट को सेलेक्ट कर लेते हैं। ठीक है, एक लिंक के ऊपर क्लिक करते हैं, इस प्रकार से आपके सामने जो है पोर्टल खुलकर आ जाएगा। अब यहाँ पर सबसे स्टार्टिंग में ही दिया हुआ है link Aadhaar with ration card, आप देख सकते हैं। तो सिंपली इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों आप देख लीजिए पूरा ऑप्शन आ चुका है। तो सबसे पहले आपको कैटेगरी सेलेक्ट करना है कि आपका ration Card किस कैटेगरी का है, इस प्रकार से आपको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अपना ration Card नंबर टाइप कर देना है। Ration Card नंबर टाइप करने के बाद दोस्तों आपको सर्च के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पर सर्च करेंगे आपके ration Card का जो डिटेल है वो यहाँ पर इस प्रकार से खुलकर आ जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पर नीचे दो ऑप्शन दिया है, एक है link Aadhaar and mobile number, यानी कि अगर आधार और Mobile Number link करना चाहते हैं तो पहला ऑप्शन सेलेक्ट करना है, और सीड Mobile Number ओनली, ये जो दूसरा ऑप्शन है इसमें सिर्फ आप Mobile Number को ही लिंक कर सकते हैं। समझ गए? तो हम यहाँ पर दोनों ही लिंक करना चाहते हैं, यानी कि Aadhar Card और Mobile Number. तो ये पहला वाला जो ऑप्शन है इसे हमें सेलेक्ट करना होगा। ठीक है, तो ये चेक बॉक्स के ऊपर आपको क्लिक करना है। इसके आगे जो बॉक्स दिया है इस पे जैसे आप क्लिक करते हैं नीचे दोस्तों आधार नंबर डालने का ऑप्शन आ जाता है। अब जो Aadhar Card दोस्तों लिंक करवाना चाहते हैं अपने ration Card में, वही आधार नंबर आपको सही सही यहाँ पर टाइप कर देना है। ठीक है, इस प्रकार से आपको टाइप करना है, चेकबॉक्स के ऊपर नीचे क्लिक कर लेना है इस प्रकार से। जिसके बाद दोस्तों आपको सेंड ओटीपी वाले बटन पर क्लिक कर देना है। अब Aadhar Card के साथ जो Mobile Number link होगा उस पर एक ओटीपी जाएगा, वह ओटीपी आपको डालकर वेरीफाई करना होगा। जैसे आप वेरीफाई करते हैं आपका Aadhar Card आपके ration Card से लिंक हो जाता है और आपके Aadhar Card के साथ जो Mobile Number link होगा वही आपके ration Card में भी लिंक हो जाएगा एक साथ में दोस्तों, यानी कि Aadhar Card और Mobile Number दोनों ही आपके ration Card में लिंक हो जाएगा। समझ गए? तो ये पूरा प्रोसेस है। हमारा पहले से ही यहाँ पर लिंक है तो हम दोबारा से यहाँ पर आपको लिंक करके नहीं दिखा सकते, लेकिन पूरा प्रोसेस मैंने आपको बता दिया है। अब जी जिस स्टेट का दोस्तों यहाँ पर नाम दिया गया है वह स्टेट में आसानी से आप कर सकते हैं, जैसे कि हिमाचल प्रदेश का भी यहाँ पर दिया हुआ है। इस पर अगर आप क्लिक करते हैं तो इस प्रकार से पोर्टल ओपन हो जाता है। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं अपडेट Mobile Number, इसी के साथ यहाँ पर आप Aadhar Card link कर सकते हैं। उसके साथ साथ यहाँ पर दोस्तों आप जो ration Card है उसे प्रिंट भी कर सकते हैं, मतलब कि हर एक का ऑप्शन यहाँ पर दोस्तों आपको देखने को मिल जाता है। समझ रहे हो? तो जिस जिस स्टेट में यहाँ पर ऑनलाइन की सुविधा दी गई है वह लोग ऑनलाइन कर सकते हैं, लेकिन जिस स्टेट में दोस्तों अभी ऑनलाइन की सुविधा शुरू नहीं की गई है तो ऐसे में दोस्तों आपको डीलर के पास जाना होगा। डीलर के पास जाकर आपको अपना original Aadhaar card, ration card लेकर जाना होगा। वहां पर जाएंगे तो बायोमेट्रिक के जरिए दोस्तों आपका जो ration Card है Aadhar Card से लिंक कर दिया जाएगा और जो Mobile Number आप देंगे वो भी जो है आसानी से लिंक हो जाएगा। समझ गए? तो ये ऑफलाइन का प्रोसेस है। अगर आपके स्टेट में ऑनलाइन है तो ऑनलाइन कर सकते हैं, नहीं तो आपको ऑफलाइन करवाना ही पड़ेगा। तो वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना, साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you दोस्तों, बाय बाय एंड टेक केयर।